हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में आज हम बनाने वाले हैं Soft Naan, या फिर इसको आप Turkish bread कह सकते हैं या softflatbread कह सकते हैं। तो उसके लिए चार हन-, फोर हंड्रेड ग्राम Maida लिया है, चीनी ली है, चम-, आ, नमक है और ये ड्राई यीस्ट है। तो आप इसको दूध में मिला करके इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसी में डाल दिया है। अब हमें इसके लिए तेल भी लेना है। तो आप सारी चीज़ें आप इसी मैदे में मिक्स कर सकते हैं या फिर, अ, दूध में मिक्स करके फिर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यीस्ट डाल दी है मैदे में ही, लेकिन आप, अ, नॉर्मली लोग इसी में यीस्ट है, चीनी है, थोड़ा Maida है, नमक दूध में डाल करके आधे घंटे रख देते हैं, फिर उससे गूँथते हैं। तो मैंने इसमें दूध में बस ऑयल डाला है, थोड़ा सा Maida डाला है और ये दूध जो हमें लेना है लुकवार्म, थोड़ा हल्का सा गर्म दूध लेना है। सारी यीस्ट को, चीनी को, नमक को हमने मैदे में मिला दिया है। अब दूध डाल करके एक हमें सॉफ्ट ब्रेड हम बना, Soft Naan बना रहे हैं तो हमें एक सॉफ्ट सा नान ऐड कर लेना है। तो दूध मैंने दो टेबल स्पून लिया था, दो से तीन टेबल स्पून। फिर बाकी हम इसमें हल्का सा गर्म पानी, बहुत थोड़ा सा गर्म गुनगुना पानी लेंगे, लुकवार्म, लुकवार्म वाटर जिसको कहते हैं, वो डाल करके हमें एक सॉफ्ट सा आटा लगा लेना है। आटा शुरू में स्टिकी रहता है, तो आप इसको दो मिनट के लिए, एक दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। फिर उसके बाद ये जब थोड़ा सा सेट हो जाता है तब ये थोड़ा सा, अ, नीट करने में आसानी रहती है। तो दो मिनट के बाद हम इसे हाथों में तेल लगा लेंगे थोड़ा सा। दो, दो ढाई टी, दो तीन टीस्पून पहले तेल हमने गूँथते समय डाला था और देखिए तेल, अ, दो मिनट छोड़ने के बाद आटा हमारा थोड़ा सा मैनेज करने लायक हो गया है। और थोड़ा-थोड़ा हाथों में बस तेल लगा करके इसको हम ऐसे ही थोड़ा सा नी-, अ, गूँथते रहेंगे और फिर इसको हम ढक करके आधा से एक घंटे के लिए रख देंगे गरम जगह पे, जब तक कि ये पूरा खमीर ना उठ जाए। आटा लगभग ये डबल, अ, या ट्रिपल, दुगना तिगुना हो जाएगा फूल करके। तो इसे हमें गर्म जगह पे ले, रख देना है। अगर मौसम गर्म है तो जल्दी हो जाएगा, ठंडे मौसम में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। तो क्लिंग रैप लगा दिया है, उस पर एक और ढक्कन लगा करके इसको हम रख देते हैं, फिर बाद में चेक करेंगे। तो लगभग मैंने ये, अ, चालीस चालीस मिनट रखा था। देखिए आज एकदम बर्तन फ-, भर गया है, पहले कितना थोड़ा सा था।
थोड़ा सा अब इसे एक बार और गूँथना है, हाथों में फिर से ऑयल लगा लिया है और बढ़िया से इसको मिला लेंगे। ज़्यादा गूँथना नहीं है, बस मिक्स कर लेना है, समेट लेना है आटे को। और देखिए कितना सॉफ्ट है, अगर ये सॉफ्ट रहेगा तभी हमारे नान भी है जो सॉफ्ट बनेंगे। थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और थोड़ा सा जो हमारा डो है इसको थोड़ा सा रोल कर लेते हैं और इसकी अब लोइयाँ काट लेंगे। थोड़ा सा स्टिकी रहता है, लेकिन तो फिर रोटी भी ये काफ़ी, इसके नान भी काफ़ी सॉफ्ट ही बनता है। बढ़िया से इसको गोल कर लेंगे। आप चाहें तो हाथों से ही दबा करके इसको बढ़ा सकते हैं या फिर बेलन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं छोटे-छोटे नान बना रही हूँ और तवे पे बना रही हूँ और मैंने बेलन का इस्तेमाल किया है। और इस तरह से हाथों से भी ये आराम से बढ़ जाता है। हमने कुछ रोटियाँ बेल ली हैं तो कुछ हम इसमें पत्तियाँ चिपकाएंगे। तो methi पत्ती है, dhaniya पत्ती है और ये soya है। ये methi है, आप अपने हिसाब से हर्ब्स ऐड कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हल्का सा पानी लगाइए या फिर बिना पानी के भी ये हल्का प्रेस कर देंगे तो दब जाएगा। तो अभी मैं सो, soya की पत्तियाँ लगा रही हूँ। थोड़ा सा ऐसे हल्का सा दबा दिया है, methi पत्ती लगाया है, थोड़ा बेलन से दबा देंगे तो ये आराम से चिपक जाता है। और एक tawa रखा है हमने गर्म होने के लिए, तो हमें इस बार चिपकाना नहीं है, हम इसे ऐसे ही जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरह बनाएंगे। आप चाहें तो प्लेन भी बना सकते हैं, जैसे कि मैंने एक प्लेन रखा है और दो पर पत्तियों से चिपका दिया है। तो चलिए tawa हमारा गर्म हो गया है और इसे हमें लो फ्लेम पे बहुत धीमी आंच पर उलट पुलट करके इसे सेक लेना है। और चूँकि हमने इसे दबा दिया था तो ये पत्तियाँ चिपकी रहती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रखने के बाद थोड़ा सा आधा मिनट चालीस सेकंड्स के लिए ढक देते हैं। चूँकि ये थोड़े मोटी रोटियाँ हमने बनाई हैं, ये काफ़ी फ्लफ़ी होती हैं और सॉफ्ट भी होती हैं, खाने में टेस्टी होती हैं। मैं इसमें अभी मक्खन नहीं अप्लाई करूँगी, आप चाहें तो बाद में मक्खन से ऐड करके फिर बटर नान बना सकते हैं। मैं प्लेन नान बना रही हूँ। तो इस तरह से हम उलट पुलट देंगे और ये जब फूलने लग जाएं, दोनों तरफ से फूल जाए, तब हमें इन्हें उतार लेना है। तो इस तरह से हम पलटते रहेंगे। देखिए पत्तियां आराम से चिपकी रहती हैं।
लीजिए, हमारा ब्रेड तैयार है। तो फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा और इसे पर गरम गरम नान पे बटर लगा करके सर्व करिएगा। Thank you.